नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। आज जो मैं नोटिस लेकर के आया हूँ वो प्लेसमेंट सेल से रिगार्डिंग नोटिस को है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता देना चाहूँगा कि TCS Tata consultancy service जो है उनके ओर से आपका Placement Drive चलने वाला है। Marwari college campus selection process है। कैंपस सिलेक्शन प्रोसेस है मतलब कि सिर्फ मारवाड़ी कॉलेज के स्टूडेंट इसमें अपेयर हो सकते हैं। तो इसमें जो आपको बताया जा रहा है कि स्टूडेंट जो प्रोसेस है वो स्टूडेंट 16 नवंबर 2022 को उनका जो है स्टूडेंट का टेस्ट होगा। तो ये आपको बता देना चाहेंगे ये आपका किसके लिए है, यूजी, बीकॉम, B.A और B.Sc। और कौन सा कौन सा ईयर के लिए ये ऑफर किया जा रहा है, 2021 से लेकर के 2022 तक का। Walking interview and test process जो है 16 तारीख को होने वाला है। सोलह तारीख को ये आपका होगा। उसमें जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं और चाहते हैं कि अपना रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, इसमें भाग लेना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, 15 नवंबर 2022 को आप लास्ट डेट दिया गया है, इस डेट तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो गूगल फॉर्म के माध्यम से करना है। वाकिंग वेबसाइट दिया जो लिंक जो दिया गया है उस पर जाएंगे, वहाँ पर फॉर्म भरने का ऑप्शन दिया गया है, मैं आपको वो दिखाने वाला हूँ कहाँ से होगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दिया हूँ, उससे भी आप जा सकते हैं, उसमें जा कर के अपना रजिस्ट्रेशन करा लीजिए 15 नवंबर 2022 से पहले। और उसके बाद में आपका है जो है 16 को जो है आपका इंटरव्यू एंड टेस्ट प्रोसेस होगा, उसके थ्रू आपका प्लेसमेंट हो सकता है, कैंपस ड्राइव हो सकता है। TCS के लिए है, बहुत ये खास बात ध्यान रखिएगा, TCS के लिए है, बहुत अच्छा मौका है। और only for passing year 2021 and 2022 के लिए है, मैं 2021 और 2022 में जो Passout हुए हैं बस उनके लिए है। तो दोस्तों आ जाते हैं हम लोग मारवाड़ी कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट में। इसको जैसे आते हैं नोटिस को क्लिक करेंगे, तो यहाँ प्लेसमेंट एंड ट्रेनिंग सेल लिखा हुआ है, इसमें आपको आना है। जैसे आप इस पे आते हैं, यहाँ पे देखिए TCS BPS hiring walking, walking drive invite जो यहाँ पे लिखा हुआ है, और 2021 और 2022 के लिए है। ग्रेजुएटेड जो हैं आर्ट्स कॉमर्स साइंस कोई भी स्ट्रीम के हों, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपका एक गूगल फॉर्म खुलेगा, उसको आप अच्छे से पढ़िएगा, पूरे अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। तो इसमें जो दिया गया है इसमें आपका फॉर्म को फिलअप करना है। इसमें सीधा सीधे लिखा गया है TCS BPS के लिए आपका है इमीडिएट रिक्वायरमेंट है। 16 तारीख को आपका ड्राइव का डेट दिया गया है। वहीं वेन्यू जो है मारवाड़ी कॉलेज रांची विवेकानंद ऑडिटोरियम है, बॉयज़ सेक्शन का जो ऑडिटोरियम है उसमें है। 9 बजे से लेकर के 11 बजे तक का आपका है। और स्टेप जो फॉलो करेंगे तो उसके देखिए यहाँ पर आपका कैरियर है TCS के लिए आपका क्लिक ऑन द लिंक टू अप्लाई, अप्लाई करने के लिए यहाँ पे लिंक के लिए लिंक दिया गया है। उसके बाद में आपको क्या है, रजिस्ट्रेशन और बिलो आपका मैंडेटरी है आपका कि कंप्लीट करने के लिए आपको प्रोसेस के नीचे करना है। तो पहले जो है स्टेप दिया गया है, जो देखिए ये आप स्टेप जो दिया गया है स्टेप में जाना है, log on to the T C S next step portal है। उसके बाद में यहाँ पर register and apply for T C S B P S hiring. उसके बाद में करें in the case of already having C T D T I D kindly log on to T C S next step portal. उसके नेक्स्ट स्टेप पोर्टल में चले जाइएगा, कंप्लीट और अपडेट एप्लीकेशन को कीजिएगा, अपडेट करके फिर आपको सबमिट करना है। तो सिनेरियो जो बी आपका होगा उसमें आपका देखिए if any are new user, अगर न्यू यूजर है तो आपको क्या करना है, लॉग ऑन करना है T C S next portal के लिए, तो उसके लिए यहाँ पर क्लिक करना है आपको। तो ये आपका दिया गया है, इसके अनुसार आप कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो मैंने आपको पहले बताया वो दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस ईयर में पासिंग ग्रेजुएट जो है B com, B A, B F F, B F है, उसके बाद B B I, B B A और बी बी एम और बी एम एस और B.Sc के जो भी स्टूडेंट है वो कर सकते हैं। और उसके बाद में आपका क्या रोल एंड रिस्पॉन्स टाइमिंग क्या रहेगा, शिफ्ट टाइमिंग, तो आपका है back office operation data processing जो है, तो जो job invite data processing transaction के लिए है। वर्क टाइमिंग जो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन है, इंक्लूडिंग नाइट शिफ्ट भी है, रोटेशनल आपको मिलेगा। वहीं पर डॉक्यूमेंट टू कैरी, क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर के आना है अपने साथ में, वॉकिंग इन इंटरव्यू में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के आना है। तो last latest passport size photo लेके आना है, T C S application form लेके आना है, रिज्यूमे लेकर के आना है, गवर्नमेंट आईडी में जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence कुछ भी हो वो लेकर आइए। टेन ट्वेल्व और मार्कशीट ऑल ईयर का ऑल ईयर का मतलब कि इसमें आपका मार्कशीट लेकर के आना है, टेन ट्वेल्व और ग्रेजुएशन का, अगर पोस्ट ग्रेजुएशन है तो उसको भी लेकर के आना है। इसमें क्या करना है, अपना नाम भरेंगे, डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, मेल अपना मेल जो है, email ID, college name, phone num phone number हो गया, D D T O number generated during, ये जो डी टी ओ नंबर है कहाँ से होगा मैं अभी वो भी बताने वाला हूँ। डिपार्टमेंट जो है आपका कौन सा डिपार्टमेंट है और ईयर क्या है, इसको आपको भरना मैंडेटरी है, सबमिट करेंगे तभी आप प्लेसमेंट में भर पाएंगे। उसके लिए क्या करना है, अप्लाई करने के लिए देखिए यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, लिंक जो दिया गया है उसमें टी सी एस का, उसमें क्लिक करने के बाद जैसे क्लिक करते हैं वो आपका ओपन होगा। तो जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करते हैं इस तरह का आपका खुलता है। यहाँ पर क्लिक है हेयर टू रजिस्टर, यहाँ पर रजिस्टर करने का ऑप्शन दिया गया है। देखिए आपका जो डिटेल है, डिटेल यहाँ पर फिर से दिया गया है। आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक here to register, उसमें आपको क्लिक करना है।
तो दोस्तों यहाँ से आपको है कि पूरा ये डिटेल खुल जाएगा, यहाँ से आप रजिस्टर कर सकते हैं। क्लिक here to register में जाइएगा, रजिस्टर कर लीजिएगा। और नहीं तो यहाँ पर देखिए जो स्टेप है, स्टेप मैंने आपको पहले से बता दिया। पूरा मैं प्रोसेस इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि लंबा वीडियो हो जाएगा बहुत ज़्यादा, तो आप काइंडली आप इसमें कर लीजिए, अगर दिक्कत होगी तो मैं आपका हेल्प करूँगा। और इसमें जो आपको क्या करना है कि आपका जो है C T oblique D T जो रेफरेंस नंबर है वो आपको अर्लियर आपको क्रिएटेड है, तो दूसरे लिए लिंक के लिए उसके लिए जैसे अगर पहले से क्रिएटेड है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो वो पढ़ लीजिए, एक बार पढ़िएगा, आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा क्या है क्या नहीं है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस में, ठीक है। ये रहा अपडेट, क्विक अपडेट, और जिनको अप्लाई करना है जल्दी से अप्लाई कर लीजिए, कल तक ही Last Date है, मतलब पंद्रह तक ही Last Date है।
सोलह को डायरेक्ट ड्राइव है। कोई भी कॉलेज के अप्लाई कर सकते हैं टीसीएस के वेबसाइट से, लेकिन मारवाड़ी कॉलेज से, मारवाड़ी से जो Passout है वही कर सकते हैं। और आपका जो है बहुत ही बेनिफिट के साथ मिलने वाला है, बहुत लोगों का इसमें आपको जॉब मिल जाएगा। आप अप्लाई अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।